दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे the biography of John Keats. अगर हम जॉन कीट की बात करते हैं तो जॉन कीट को second generation of English romantic poet कहा जाता है। अगर हम सेकेंड जनरेशन की बात करते हैं तो सेकेंड जनरेशन में कुछ और नाम भी हैं, जैसे लॉर्ड बायरन है, पी बी शैली हैं, ये भी हमारे सेकेंड जनरेशन रोमांटिक पोइट कहलाते हैं, जिसमें बायरन की मृत्यु छत्तीस साल की उम्र में और पी बी शैली की मृत्यु जो है उनतीस साल की उम्र में और जॉन कीट की मृत्यु जो है वो पच्चीस साल की उम्र में ही हो जाती है। जब ये सेकेंड जनरेशन रोमांटिक पोइट में आज हम लोग डिस्कस करेंगे जॉन कीट को, लेकिन इससे पहले एक चीज़ और बता देता हूँ, ये तो सेकेंड जनरेशन रोमांटिक पोइट हैं, तो फर्स्ट जनरेशन रोमांटिक पोइट कौन है? तो अगर हम फर्स्ट जनरेशन रोमांटिक पोइट की बात करें तो इसमें विलियम ब्लेक, विलियम वर्ड्सवर्थ और एस टी कॉलरिज की बात करेंगे। जॉन कीट के साथ साथ में इनकी बायोग्राफी को शुरुआत करने से पहले हम थोड़ा सा इनके दोस्तों को भी बात कर लेते हैं कि इनके कौन-कौन से दोस्त थे। तो P B Shelley, Lord Byron, John Keats तो ही हैं, ओके, ये इनकी फ्रेंड सर्किल थी जॉन कीट की। कौन? लॉर्ड बायरन, ली हंट और Thomas Love Peacock and P B Shelley. तो इतने चार पांच दोस्त इनकी फ्रेंड सर्किल थी बहुत अच्छी। अब हम बात करेंगे कि हम लोग कौन-कौन से इनके नोटेबल वर्क को हम डिस्कस करेंगे, जिसमें इनसे जहाँ से हमारा PGT के ये एक राइटर हैं, जहाँ से बहुत कुछ पूछा जाता है, जैसे हिपेरियन है, ode on a Grecian urn है, La Belle Dame sans Merci to Autumn, on Melancholy, Ode to Psyche, Lamia और Ode to a Nightingale, on Indolence और on First Looking into Chapman's Homer. तो इतने इनके नोटेबल वर्क को भी हम लोग डिस्कस करेंगे। यहाँ पर एक चीज़ और डिस्कस कर देता हूँ कि इनका जन्म जो है वो इकतीस अक्टूबर सत्रह सौ पचानवे को और इनकी मृत्यु तेईस फरवरी अठारह सौ इक्कीस को हुई थी। दोस्तों जॉन कीट का जन्म मोरगेट, now called Finsbury, जो कि अब फिंसबरी कहा जाता है, लंदन में इकतीस अक्टूबर सत्रह सौ पचानवे में हुआ था। कब हुआ था? इकतीस अक्टूबर सत्रह सौ पचानवे में। कहाँ हुआ? मोरगेट में, मोरगेट में, और जो कि अब फिंसबरी के नाम से जाना जाता है। दोस्तों इनकी मृत्यु रोम में हो गई थी तेईस फरवरी अठारह सौ इक्कीस को। जब जॉन कीट की मृत्यु हुई उस समय इनकी आयु पच्चीस साल चार महीने के थे और इनको बरीड कर दिया गया, दफन कर दिया गया in Protestant cemetery Rome Italy. कहाँ? प्रोटेस्टेंट सिमेट्री में इनको दफन कर दिया गया रोम इटली में। इसके बाद हम बात करेंगे इनके माता-पिता की कि जॉन कीट के माता-पिता का क्या नाम था। इनके पिता का नाम थॉमस कीट था, जो कि एक स्टेबल कीपर थे, और इनकी माता का नाम फ्रांसिस कीट था।
तो अब क्लियर हो गया होगा इनका नाम क्या है, जॉन कीट है। इनका जन्म कब हुआ, 31 अक्टूबर 1795 को मॉर्गेट, जिसे अब फिंसबरी के नाम से जाना जाता है, लंदन इंग्लैंड में। इनके पिता का नाम थॉमस कीट और इनकी माता का नाम फ्रांसिस जेनिंग्स था। ओके, फ्रांसिस जेनिंग्स कीट भी कह सकते हो। इनकी मृत्यु 23 फरवरी 1821 को लगभग 25 वर्ष आ, 25 वर्ष 4 महीने की ए, आयु में इनकी मृत्यु हो गई और इनको दफन किया गया था प्रोटेस्टेंट कब्रिस्तान रोम में इनको दफन कर दिया गया था। अब इनकी शिक्षा की बात करेंगे कि इनकी एजुकेशन कहाँ हुई। अगर हम इनके एजुकेशन की बात करते हैं तो John Clarke's school Enfield and Guy's hospital London में हुई थी। अर्थात जॉन क्लार्क्स के school Enfield and Guy's hospital London में इनकी शिक्षा दीक्षा हुई। लव अफेयर की बात कर लेते हैं तो इनके दो लव अफेयर इनके जीवन में चले, एक तो इसाबेला जोन्स के साथ, दूसरा फैनी ब्राउन के साथ। पहला इसाबेला जोन्स के साथ और दूसरा फैनी ब्राउन के साथ में। <clears throat> ये ऑक्यूपेशन कौन से एज के ये पोइट माने जाते हैं, तो रोमांटिक पोइट हैं ये, रोमांटिक एज रोमांटिक एरा से बिलोंग करते हैं और रोमांटिक एज के सेकेंड जनरेशन पोइट कहलाते हैं, या इसे हम कह सकते हैं यंगर जनरेशन से। नेक्स्ट कॉज ऑफ डेथ, इनकी मृत्यु जो है वो किस कारण हुई थी, तो ट्यूबरक्लोसिस या कंजप्शन भी कहीं कहीं आपको पेपर में लिखा मिलेगा, टीबी से इनकी मृत्यु हो जाती है। अगला, अब हम इनके कुछ एग्जाम पॉइंट की बात कर लेते हैं, इनके जीवन परिचय की बात कर लेते हैं। ओके, इनका लाइफ, इनका जीवन क्या है, तो सबसे पहला करीबन 15-20 पॉइंट को हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं फर्स्ट पॉइंट की, तो इसमें John Keats was the eldest of four surviving children, यानी कि जॉन कीट्स अपने चार भाइयों, भाई बहनों में से सबसे बड़े थे। फिर रिपीट कर रहा हूँ, जॉन कीट्स अपने चार भाई बहनों में से सबसे बड़े थे। उनके his younger siblings were George, Thomas, Francis, Mary. Okay, उनके जो छोटे भाई बहन थे, छोटे भाई बहन जो थे उनका नाम था जॉर्ज, थॉमस और फ्रांसिस मैरी था। फिर रिपीट, क्या? George, Thomas and Francis Mary. Second number point हमारा क्या है, अगर हम 1803 का जिक्र करें कि 1803 में क्या हुआ था, तो ही बिगेन हिज स्टडीज, इन्होंने अपना अध्ययन शुरू किया at a small school in Enfield England में। इसके बाद रैन, जो कि ये स्कूल चलाया जाता था किसके द्वारा, अ मैन, एक आदमी के द्वारा जिसका नाम था जॉन क्लार्क। 1803 में उन्होंने इंग्लैंड के एक एनफील्ड के एक छोटे से स्कूल में अपनी पढ़ाई को शुरुआत की। ओके, जो कि एक जॉन क्लार्क नाम के एक व्यक्ति के द्वारा चलाया जाता था। नेक्स्ट, इन अप्रैल 1804 में व्हेन ही वाज एट, उस समय इनकी उम्र 8 साल की थी। हिज फादर डाइड, इनके पिता की मृत्यु हो जाती है। From a skull fracture, okay, suffered when he fell from his horse. अब इस चीज़ को समझिएगा, वैसे तो इनके पूरे परिवार की मृत्यु ज़्यादातर एक ही बीमारी ने खा लिया था, इनके भांजों को, इनकी माताजी को और इनको भी खुद, वो था ट्यूबरक्लोसिस, टीबी की बीमारी, कंजप्शन की बीमारी। लेकिन इनके पिता की जो मृत्यु हुई थी वो एक अलग तरीके से हुई थी, इसलिए इसको समझना ज़रूरी हो जाता है। अप्रैल 1804 में जब इनकी उम्र आठ वर्ष के थे, आठ वर्ष की थी, तो इनके पिता की खोपड़ी में यानी कि सिर में फ्रैक्चर्स हो जाने से इनकी मृत्यु हो जाती है। फ्रैक्चर कैसे होता है? बेसिकली ये अपने घोड़े से गिर जाते हैं और उन्हें बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा सर में चोट लग जाती है, जिस वजह से उनका इंतकाल हो जाता है, स्वर्गवास हो जाता है, मृत्यु हो जाती है। फिर फोर्थ पॉइंट हमारा क्या कहता है, इन मार्च 1810 यानी कि 1810, मार्च 1810 में क्या होता है, ही वाज 14, अब जॉन कीट की उम्र 14 साल की हो चुकी है। His mother died of tuberculosis. एक और इनके जीवन में झटका लग गया, इनकी माता का भी मृत्यु हो जाती है। हमने क्या बताया, इनका पूरा परिवार जो है ट्यूबरक्लोसिस से जो है ग्रसित हो जाता है, चपेट में आ जाता है और ये बीमारी पूरे परिवार को ख़त्म कर देती है। तो मार्च 1810 में जब वह 14 वर्ष के थे तो इनकी माँ की टीबी से, ट्यूबरक्लोसिस से मृत्यु हो गई। और द सेम ईयर, उसी साल ही लेफ्ट क्लार्क्स स्कूल, और उसी साल जो क्लार्क के स्कूल में ये स्टडीज़ कर रहे थे, पढ़ाई कर रहे थे अपनी, टू अप्रेंटिस। अप्रेंटिस का मतलब होता है किसी काम को सीखना, शुरुआत करना, विद थॉमस हैमंड के साथ में, ओके, आ सर्जियन एंड अपोथेकेरी का। तो यहाँ पे उन्होंने बताया कि जब इनकी माँ की मृत्यु हो जाती है 1810 में, उस समय इनकी उम्र 14 साल की होती है। उसी वर्ष उन्होंने क्लार्क के स्कूल को छोड़ दिया और थॉमस हेमंड एक सर्जन होते हैं। थॉमस हेमंड कौन होते हैं? एक सर्जन दिखाए जाते हैं। और एपोथेसरी, ओके, क्या एपोथेसरी के साथ प्रशिक्षु यानी कि अप्रेंटिस हो जाते हैं, अप्रेंटिस का काम करने शुरू कर देते हैं। इसके बाद नेक्स्ट अगर हम डिस्कस करेंगे तो नेक्स्ट पॉइंट क्या है, 1814 में व्हेन ही वाज 19, अब इनकी उम्र 19 साल हो चुकी है। He made first attempt at writing verses. इन्होंने जो है जब 1814 में वह 19 वर्ष के थे तो इन्होंने पहली बार कविता लिखने का प्रयास किया और पहली बार जब इन्होंने कविता लिखी तो उसका नाम था एन इमिटेशन ऑफ स्पेंसर्स, जो कि पब्लिश करवाई थी इन्होंने 1817 में। देखिए कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ पर इनकी उम्र 19 साल है। 19 साल की अवस्था में इन्होंने लिखना शुरू करा और लिखा था उस समय सन जो थी वो 1814 थी। तब इन्होंने अपना पहला प्रयास लिखने का शुरू करा और पहले प्रयास में इन्होंने कौन सी एन इमिटेशन ऑफ स्पेंसर लिखा, जिसको इनको पब्लिश करवाया था 1817 में। कब? 1817 में। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट का अगर हम जिक्र करें इनके 1815 में क्या हुआ, ही रजिस्टर्ड, इन्होंने रजिस्टर किया हिमसेल्फ, अपने आप को as a medical student at Guy's School in London. 1815 में इन्होंने लंदन में गाइज हॉस्पिटल, जो कि अब किंग्स कॉलेज के नाम से प्रसिद्ध है, फिर रिपीट करता हूँ, गाइज हॉस्पिटल जो कि अब किंग्स कॉलेज लंदन में इन्होंने एक मेडिकल के छात्र के रूप में अपने आप को पंजीकरण कराया, वहाँ दाखिल किया। फिर क्या हुआ, 1816 में कीट रिसीव्ड, कीट ने रिसीव किया ओके हिज एपोथेसरी, एपोथेसरीज लाइसेंस। इनको जो है एपोथेसरीज का लाइसेंस भी मिल जाता है 1816 में। और उसी साल the same year Leigh Hunt publish करवाते हैं कीट सोनेट, कीट के सोनेट को, जिसका नाम होता है O Solitude, in his magazine, अपनी मैगजीन में, जिसका नाम होता है the Examiner. Okay, it was his first work printed, और ये उनका पहला प्रिंटेड वर्क होता है ओ सॉलिट्यूड। इन 1816 अर्थात 1816 में कीट को एपोथेसरीज लाइसेंस मिल गया। उसी साल ली हंट ने कीट्स के सोनेट ओ सॉलिट्यूड को अपनी पत्रिका जिसका नाम था द एग्जामिनर में प्रकाशित किया और यह उनका पहला प्रिंटेड वर्क था दोस्तों। नेक्स्ट हम बात करेंगे 8 नंबर पॉइंट के। इन 1817, 1817 में उनका एक पहला वॉल्यूम आया, ओके, पोएम्स का, विच इंक्लूड, जिसमें इंक्लूड थे क्या क्या, I stood tiptoe, sleep and poetry, his on first looking into Chapman's Homer's. 1817 में उनका पहला वॉल्यूम पोएम्स आया जिसमें I stood tiptoe, sleep and poetry on first looking into Chapman's Homer's शामिल थी।
अप्रैल, अगर हम बात करें अप्रैल 1818 में एंडाइमियन बाज पब्लिश हुई थी। अब एंडाइमियन थोड़ा सा इम्पॉर्टेंट, इसको थोड़ा सा समझ लीजिएगा और किसके द्वारा ये पब्लिश की गई, ओके, टेलर एंड हेसी के द्वारा। ये दो नाम याद रखना क्योंकि ये आपका इम्पॉर्टेंट वर्क है एंडाइमियन। ओके, जो एंडाइमियन है वो पब्लिश हुआ है कब, 1818 में, और किसके द्वारा पब्लिश किया गया, वो टेलर और हेसी के द्वारा। दिस सेम ईयर, उसी साल, इन सितंबर ही मेट फैनी ब्राउन, और उसी साल सितंबर में इनका मिलन किससे हुआ, फैनी ब्राउन से हुआ। लेकिन हम थोड़ा सा इसके बारे में और थोड़ा सा जानकारी दे दें। एक्चुअली जो एंडाइमियन है 1818 में जिसको पब्लिश किया गया, ये पोइम जो है आयम्बिक पेंटामीटर में लिखी गई है। इसको हम हीरोइक कपलेट के नाम से भी जानते हैं। और इस पोइम की जो शुरुआत होती है वो thing of beauty is a joy forever से इसकी शुरुआत होती है। और ये एक पोइम जो है वो लॉन्ग नैरेटिव पोइम है और इसमें टोटल 4 पार्ट हैं। कितने? 4 पार्ट हैं। हम 4 पार्ट में इस पोइम को लिखा गया है। हम आगे भी आपको इसके बारे में एकदम सेपरेट वीडियो बनाएंगे दोस्तों। तो चलो नेक्स्ट, अभी फ़िलहाल बायोग्राफी पे काम चल रहा है, अभी इन प्रत्येक राइटर्स के वर्क पे भी काम करना हम शुरू करेंगे जल्दी। अगला हम लोग डिस्कस करेंगे ऑन फर्स्ट दिसंबर 1818 को, यानी कि 1 दिसंबर 1818 को उनके younger brother Tom Keats died हो जाते हैं, लेकिन उनकी भी मृत्यु कैसे होती है, ट्यूबरक्लोसिस से होती है। 1 दिसंबर 1818 को उनके छोटे भाई टॉम कीट्स का देहांत जो है वो ट्यूबरक्लोसिस यानी कि कंजप्शन नाम की बीमारी से, टीबी से हो जाता है। नेक्स्ट, उसी साल अगर हम वर्ष 1819, जो कि जॉन कीट के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण पीरियड माना गया, सबसे ज़्यादा 1819, अगर हम इस साल में बात करें तो 1819 में वाज दी अठारह एटीन नाइनटीन वाज, दोस्तों यहाँ पर एक शब्द लिखने के लिए रह गया है दी ईयर। अगर हम बात करें तो ये जो ईयर है ना वो यहाँ पे बाज के बाद ले आइएगा, यानी कि इन 1819, 1819 जो थी वो बाज में थी इन 1819 या the year 1819 was the year of his great ode. ये जो 1819 की साल है वो बाज में थी द ईयर दी ईयर वर्ष था ऑफ हिज ग्रेट ओड्स। बहुत ज़्यादा अच्छे प्यारे सुंदर ओड्स की इस साल में रचना की गई। अर्थात हम कह सकते हैं अगर हम वर्ष 1819 की बात करें तो ये ओड्स के लिए एक महत्वपूर्ण साल थी। और इस महत्वपूर्ण साल में 1819 में कौन-कौन से ओड की रचना की गई, जैसे ode on a Grecian urn, ode on indolence, ode on melancholy, ode to a nightingale, ode to Psyche, ode to autumn, ode. तो इन सभी ओड्स की क्या की गई, रचना की गई। Ode to autumn. Next was the last to be written. और इनका ये जो ओड था वो उनका क्या था, सबसे अंतिम ओड था। और ये जो ओड टू ऑटम था, थोड़ा स्पेलिंग मिस्टेक हो गई, ये वाली स्पेलिंग देख लीजिएगा। ओड टू ऑटम जो था वो उनका क्या था, was the last to be written, यानी कि सबसे अंतिम ओड था ये जो लिखा गया। इसके बाद अभी हम 1819 की ही बात करेंगे। कीट्स रोट, कीट ने लिखा the eve of Saint Agnes, La Belle Dame Sans Merci, Hyperion, Lamia, a play जिसका नाम था Otho the Great, critically damned and not perform until 1850। इसको समझो, 1819 में कीट ने the eve of Saint Agnes लिखा था, La Belle Dame Sans Merci, Hyperion, Lamia और एक नाटक जिसका नाम था ओके ओथो द ग्रेट, उसको लिखा। दोस्तों हम अगर इनमें थोड़ा सा डिस्कस भी करेंगे, अभी आपको बताएंगे कि ये जो ला बेल डेम सन्स मर्सी है वो इनका एक बैलड है। क्या है? एक बैलड है। और अगर हम बात करें ओथो द ग्रेट की, तो जो ओथो द ग्रेट है इनका एक ट्रेजेडी है और ये जो है वो 5 एक्ट में डिवाइड है। ला बेल डेम सन्स मर्सी क्या है आपकी? एक बैलड है। क्या है? बैलड है दोस्तों। फिर रिपीट करता हूँ, ला बेल डेम सन्स मर्सी हमारी क्या है? एक बैलड है। ओथो द ग्रेट क्या है? एक ट्रेजेडी है जो कि 5 एक्ट में डिवाइड है। ओके, और the eve of Saint Agnes जो कि पब्लिश हुई थी 1820 में, और ये क्या है? एक पोइम है जो कि कंपोज हुई थी। इसमें टोटल स्पेंसेरियन स्टेंजा हैं वो 42 हैं, ध्यान रखिएगा। इसमें सेंट एग्नीस क्या है? एक रोमन गर्ल दिखाई जाती है। लामिया जो है वो भी 1820 में ही पब्लिश हुई थी, ये एक नरेटिव पोइम है। ओके, ये ध्यान रखिएगा। तो ये हमने थोड़ा सा ओवरव्यू दिया था इनके बारे में।
हम हेपेरिन की भी बात करेंगे। हेपेरिन इसको आप फ्रैगमेंट भी बोलते हैं, 1818 में आई थी। ओके, और ये ब्लैंक वर्स, आ, ब्लैंक वर्स में एक एपिक पोइम है दोस्तों। ओके, तो चलो हम लोग बात करेंगे आगे 13 नंबर पॉइंट की, कि 13 नंबर पॉइंट जो कीट का था वाज एंगेज्ड हो गए टू फैनी ब्राउन, यानी कि हम कह सकते हैं 1819 में John Keats fall in love with Fanny Brawne. The final volume, और इसका जो फाइनल वॉल्यूम था वो कब कीट का, लिव टू सी लामिया। अब यहाँ से देख सकते हो कि the final volume of Lamia, Isabella, the Eve of Saint Agnes and other poem को अंततः टेलर और हेसे के द्वारा जुलाई 1920 में प्रकाशित किया गया था। द फाइनल वॉल्यूम कीट्स का, ओके, लिव टू सी कौन कौन सा, Lamia, Isabella, the Eve of Saint Agnes and other poems was eventually इसको पब्लिश करवाया गया इन जुलाई, जुलाई के 1820 में, और किसके द्वारा, टेलर एंड हेसी के द्वारा। इसके बाद ऑन 17 सितंबर 1820 को डॉक्टर ने इनको सलाह दी कि वो जो हैं कीट को ये सलाह दी कि कीट चले जाएं सेल टू रोम, रोम चले जाएं विद हिज फ्रेंड, अपने दोस्त जो कि पेंटर जोसेफ सेवर्न के साथ। 17 सितंबर 1820 को डॉक्टर की सलाह पर कीट ने अपने दोस्त जो कि एक चित्रकार थे जोसेफ सेवर्न के साथ रोम चले गए। जब ये रोम गए, ऐसा डॉक्टर ने इसलिए सलाह दी क्योंकि ये ट्यूबरक्लोसिस नामक कंजप्शन नामक बीमारी से ग्रसित थे, और उन्होंने डॉक्टर ने सलाह इन्हें इसलिए दी थी क्योंकि इनके फेफड़ा ज़्यादा ठंड जो है वो बर्दाश्त नहीं कर पाते थे, और उन्होंने ऐसा सोचा कि अगर हम इटली रोम चले जाएंगे तो वहाँ कुछ गर्मी होती है और वहाँ का जो वातावरण है वो इनके लिए अनुकूल होगा। लेकिन वहाँ जाने के बाद यह अपने जीवन में कभी भी दोबारा वापस नहीं आ पाए और वहीं पर इनकी क्या हो गई, मृत्यु हो गई दोस्तों। नेक्स्ट ही डाइड, वो मर गए, इन रोम में ही मर गए। 23 फरवरी मृत्यु हो गई 23 फरवरी 1821 में in the lap of his friend. और ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि जब इनकी मृत्यु हुई थी तो किसकी गोद में, उस दोस्त का इनका नाम क्या था, तो आपको बताना पड़ेगा जोसेफ सेवर्न। क्या नाम था? जोसेफ सेवर्न इनका दोस्त था, उनकी गोद में इनकी क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। यानी कि सत्ता 23 फरवरी 1821 को जॉन कीट की मृत्यु रोम में अपने दोस्त जोसेफ सेवर्न की गोद में हो गई और फिर वाज बरीड, इनको दफन किया गया इन दी प्रोटेस्टेंट सेमेट्री में, रोम में इनको दफन कर दिया गया। Severn and Brown erected the stone, okay, which under a relief of a lyre with broken. इसके बाद में स्ट्रिंग इंक्लूड द एपिथाफ, और उस पर एक एपिथाफ लिखा गया, कब्र पर अंकित शब्द जो थे, here lies one are whose name was writ in water. और ये लाइन आपकी परीक्षा में इतनी ज़्यादा पूछी जाती है, बहुत ज़्यादा, इसको मैं अभी भी डिस्कस भी करूँगा एक मिनट के बाद। <clears throat> हमने क्या बताया यहाँ पर कि जॉन कीट की मृत्यु रोम में 23 फरवरी 1821 को अपने दोस्त जोसेफ सेवर्न की गोद में हो गई और इसके बाद इनको प्रोटेस्टेंट कब्रिस्तान में रोम के ओके दफना दिया गया। और मरने से पहले इन्होंने कहा था कि मेरे कब्र पर मेरा नाम मत लिखना। इन्होंने खुद चूज किया था कि क्या लिखना है। उन्होंने बताया यहाँ पर लेटा हुआ जिसका नाम पानी पर, यहाँ पर वह लेटा हुआ है जिसका नाम पानी पर लिखा है। Here lies one whose name was write in water, यानी कि बहुत ही कम उम्र में, बहुत ही कम उम्र तक जीने वाले पोइट इंग्लिश लिटरेचर पर एक गहरी छाप छोड़ करके चले गए, इस दुनिया से विदा हो गए। <coughs> बहुत ही कम उम्र तक जीने वाले पोइट थे ये, और लेकिन अपनी कम उम्र में भी इन्होंने इंग्लिश लिटरेचर पर, लिटरेचर पर वो गहरी छाप छोड़ी जिसका मैं बता भी नहीं सकता हूँ। किसी ने इन पर एक कमेंट भी किया था कि अगर वो तो ये कहो इन्होंने 2-3 साल ही लिटरेचर को लिख पाया, अगर ये और थोड़ा जीवित, और थोड़ा जीवित रह जाते और थोड़ा जी लेते तो ये सेक लिखने में, लिटरेचर में शेक्सपियर की बराबरी कर सकते थे। अगला नेक्स्ट हम बात करेंगे आपसे कि all work of Keats were published in 3 years. Keats के ज़्यादातर जितने भी वर्क हैं वो सभी जो है पब्लिश किए गए 3 सालों में ही, यानी कि 1817 से लेकर के 1820 में। Okay, Lockhart in his popular Black Boots magazine referred to Keats group, जिसमें कीट्स के अगर ग्रुप की बात करें तो ली हंट, हैजलिट और कीट एज कॉकनी पोइट्स, इनको कॉकनी स्कूल ऑफ पोइट्स भी कहा जाता है। मैं आगे डिस्कस करूंगा कि इनको कॉकनी स्कूल ऑफ पोइट्स क्यों कहा जाता है। कॉकनी स्कूल ऑफ पोइट्स का ग्रुप आप ये समझ लीजिएगा, ली हंट, हैजलिट और जॉन कीट, बिकॉज क्योंकि आप there Of their lack of education, non non formal rhyming, low diction, इन सब के कारण इनको कॉकनी स्कूल ऑफ पोएट्स बोला गया। They had not attended Eton, Harrow, Oxford और Cambridge. They were not from the upper classes. और ये सभी लोग किसी भी तरीके से किसी भी यूनिवर्सिटी में इन्होंने शिक्षा को ग्रहण नहीं लिया था, किया था, जैसे हारो, ऑक्सफोर्ड या कैम्ब्रिज में, और ये किसी अपर क्लास से भी बिलोंग नहीं करते थे साथियों। तो ये थोड़ा मैंने डिस्कस कर दिया, इसको एक बार फिर से इस स्लाइड को डिस्कस करूंगा। यहाँ पर ज़रा एक बार देख लीजिएगा, ये जॉन कीट का एपिटाफ है, ओके, और उसके ऊपर ये वर्ड अंकित हैं जॉन कीट के, here lies one whose name was writ in water. Okay, यहाँ पर वो व्यक्ति लेटा हुआ है जिसका नाम ओके पानी पर लिखा है, अर्थात यहाँ पर वह व्यक्ति लेटा हुआ है जिसका नाम पानी पे, here lies one whose name was write in water. तो ये तो इनका वो हो गया। अब हम इस तरीके से आप देख सकते हो कि इनके ज़्यादातर वर्क जो हैं वो कब पब्लिश हुए हैं, 1818, 1819, 1820 में। इनकी मृत्यु फिर कब हो जाती है, 23 फरवरी 1821 में ही इनकी मृत्यु हो जाती है। और इनकी एपिटाफ के ऊपर ये वाली लाइन को क्या कर दिया जाता है, लिख दिया जाता है। एग्जाम में कई बार पूछी जाती है, इस लाइन को बिल्कुल भी मत भूलिएगा। दूसरा, अब हम बात करते हैं इनकी थोड़ी सी और कहानी के बारे में। अगर हम इनके कहानी की बात करते हैं कि जॉन कीट ने अपने पोएटिक करियर की शुरुआत जो है साल 1817 में की थी। इसके बाद 1818, 19 और 20 तक इसी तरीके से ये इन्होंने अपने पोएटिक करियर को जब लिखना शुरू करा फिर ये नहीं रुके। जब वह एक छोटे जवान लड़के थे तब इन्होंने, जॉन कीट ने, जब ये बहुत छोटे जवान लड़के थे, ओके, तब इन्होंने एक छोटा सा कलेक्शन पब्लिश करवाया था जिसका नाम था हिज जुवेनाइल वर्सेस 1817 में। हिज जुवेनाइल वर्सेस जो कि 1817 में पब्लिश करवाया था। और इस कलेक्शन में, पोएटिक कलेक्शन में जो इन्होंने पब्लिश करवाया था, इसके अंदर जॉन कीट की ये कुछ पोएम्स थीं जिनका नाम ये लिखा हुआ है, जैसे imitation of Spenser, on death of on hope, okay, I stood tiptoe, on first Chapman's Homer, sleep and poetry. ये इनका पोएटिक कलेक्शन था जिसका नाम था हिज जुवेनाइल वर्सेस, जो कि 1817 में इसको पब्लिश करवाया गया दोस्तों। और इस कलेक्शन के लिए जॉन कीट को बहुत सारे कवियों की आलोचना भी झेलनी पड़ी जब इन्होंने ये पहला वर्क दिया था। और ये एक ऐसे कवि थे दोस्तों आ, जिनको अपने पोएटिक काल में अपने जीवन आ, रहते इनको कभी भी इतनी प्रसिद्धि नहीं मिली, लेकिन मरने के बाद इनको बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा इनके वर्क्स को प्रसिद्धि मिली। लोगों ने इनके वर्क्स को बहुत ज़्यादा पहचाना जॉन कीट के। और इस कलेक्शन के लिए भी जॉन कीट को बहुत सारे कवियों की आलोचना झेलनी पड़ी। और ये बहुत इस तरीके से सभी कवि इनके बारे में कहते हैं कि जॉन कीट बहुत बचकाना लिखते हैं, बड़ा चाइल्डिश लिखते हैं, लेकिन जॉन कीट ने कभी भी हिम्मत नहीं हारी और विपरीत परिस्थितियों में भी ओके अपने लेखन कार्य को जारी रखा और लिखते रहे। इनके मरने के बाद लोगों ने इनके वर्क को पढ़ा, तब पहचान पाए कि उनके अंदर आखिर क्या था। कुछ वर्क जॉन कीट के जिन्हों को वह पूरा नहीं कर सके दोस्तों, कुछ वर्क जॉन कीट के ऐसे थे जिनको वह किसी भी तरीके से पूरा नहीं कर पाए, और वो इनकम्प्लीट वर्क इनके कौन-कौन से थे दोस्तों। अगर हम इन इनकम्प्लीट वर्क की बात करते हैं तो देख लीजिएगा इनका the Eve of Saint Mark, okay, the Fall of Hyperion and Otho the poetic drama, a poetic drama, ये इनका क्या था, इनकम्प्लीट वर्क हैं जिनको वह पूरा नहीं कर पाए। कौन-कौन से, इनको कहीं पर भी नोट डाउन भी कर सकते हो दोस्तों। अब बात करते हैं हम जॉन कीट के इंस्पायरेशन की, यानी कि जॉन कीट प्रेरणा किससे लेते थे, वो कौन-कौन थे जिनसे बहुत ज़्यादा प्रेरित होते थे जॉन कीट, यानी कि पहले व्यक्ति वो कौन थे, एडमंड स्पेंसर थे दोस्तों। जब मैं बात एडमंड स्पेंसर की करते हैं तो सबसे पहले तो एडमंड स्पेंसर, ओके, इनमें इनसे तो जॉन कीट इतना ज़्यादा प्रभावित थे कि शायद ही इतना किसी और से ये प्रभावित होते। इसके बाद जेफ्री चौसर थे, मिल्टन थे, इन्होंने जेफ्री चौसर को भी पढ़ना चाहा और मिल्टन को भी। फिर इन तीनों ने कीट्स को सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस किया, सबसे ज़्यादा प्रभावित किया साथियों। किसने? इन तीनों कवियों ने, एडमंड स्पेंसर, जेफ्री चौसर और जॉन मिल्टन ने। इसके अलावा उनके बहुत अच्छे दोस्त भी थे जैसे ली हंट, जिन्होंने जॉन कीट के शुरुआती कैरियर में बहुत मदद की थी। और ऐसा कहा जाता है कि अगर कीट्स कुछ समय तक और जिंदा रहते तो शेक्सपियर के लेवल तक पहुंच भी सकते थे दोस्तों। लेकिन फिर भी कीट ने जो है लिखना जारी रखा और कीट ने 1817 में जो वर्क पब्लिश हुए थे उनके 1817 में ये वाले वर्क इनके पब्लिश हुए थे। तो ये जो वर्क पब्लिश हुए थे इन सबको देख करके उनका मजाक बनाने के लिए जॉन कीट को एक वर्ड यूज किया जाता था जॉन कीट को, और वो कॉकनी। क्या वर्ड यूज करते थे? कॉकनी।
एक वर्ड यूज करते थे कॉकनी। याद रखना, बार बार रिपीट इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि ये एग्जाम में पूछा जाता है। अर्थात जॉन कीट को कॉकनी स्कूल ऑफ पोएट्री भी बोला जाता है। आपको बहुत सारे ब-, अ, कवियों के नाम दे देंगे और उनमें से एक नाम कॉकनी ये पूछ लेंगे कि कौन इनमें से कॉकनी स्कूल ऑफ पोएट्री से बिलोंग करता है, तो उसमें जॉन कीट हैं, ली हंट हैं, ओके, ये आपके रहेंगे। <clears throat> फिर इसके बाद अभी अभी हमने बताया भी था, एक स्लाइड भी दी थी आपको, यहाँ पर भी हमने डिस्कस किया था कॉकनी के बारे में। कॉकनी पोइट यानी कि हंट, हैजलेट और कीट, ओके, ये सभी कॉकनी स्कूल ऑफ पोएट्री से बिलोंग करते थे। फिर जॉन कीट को सेंसुअस पोइट भी कहा जाता है। अब मैं जॉन कीट का एक और चीज़ लेकर के आऊँगा कि जॉन कीट को सेंसुअस पोइट के रूप में भी जाना जाता है। अब सेंसुअस पोइट से मतलब ये है कि इसका कारण ये है कि मानव पांच सेंसुअस होती हैं मानव के अंदर। मानव के अंदर कितनी सेंसुअस होती हैं? पांच, जिनके जैसे टच है, टेस्ट है, स्मेल है, साइट है, हेयरिंग है। और कीट्स ने इन पांच सेंसुअस का प्रयोग करके नेचर की ब्यूटी को फील करते थे। जॉन कीट जो है इन पांच सेंसुअस का प्रयोग करके नेचर की ब्यूटी को फील किया करते थे और उसी को वह अपनी कविताओं में लिखा करते थे। इसीलिए जॉन कीट को सेंसुअस पोइट के नाम से भी हम जानते हैं। ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। इसके बाद हम नेगेटिव कैपेबिलिटी को डिस्कस करेंगे कि आखिर ये नेगेटिव कैपेबिलिटी क्या होता है और नेगेटिव कैपेबिलिटी का टर्म किसने दिया, वो भी जॉन कीट ने ही दिया है दोस्तों। तो चलो देख लेते हैं हम जॉन कीट को, ये नेगेटिव कैपेबिलिटी क्या है और कब दिया गया। ऐसा नहीं है कि नेगेटिव कैपेबिलिटी के ऊपर बहुत डिटेल से, यानी कि जो ऋणात्मक क्षमता होती है, यानी कि विपरीत परिस्थितियों में भी अच्छा काम करके दिखाना, अच्छा काम करना नेगेटिव कैपेबिलिटी होता है। या हम ये भी कह सकते हैं, थोड़ा सा मैं इसको बहुत डिटेल समझाऊंगा, पाँच मिनट तो कम से कम नेगेटिव कैपेबिलिटी के ऊपर बोलूँगा बोलूँगा, लेकिन जहाँ से क्वेश्चन बनता है पहले वो चीज़ समझ लीजिएगा। क्वेश्चन ये पूछा गया है TGT PGT में कि in his letter of December 21, यानी कि जब 21 दिसंबर 1817 को, 21 दिसंबर 1817 को अपने भाई जॉर्ज और थॉमस के लिए जब ये एक पत्र में जॉन कीट को नेगेटिव कैपेबिलिटी शब्द का उपयोग किया जॉन कीट ने, कब? अपने भाइयों जॉर्ज और थॉमस के लिए 21 दिसंबर 1817 के अपने एक पत्र में जॉन कीट ने नेगेटिव कैपेबिलिटी शब्द का उपयोग किया। तो क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि अपने भाइयों जॉर्ज और थॉमस के लिए 21 दिसंबर 1817 को अपने एक पत्र में कौन से वर्ड को उपयोग किया?
Keats has used a term, कौन से टर्म का उपयोग किया? तो आंसर आपका होगा नेगेटिव कैपेबिलिटी। क्या आंसर होगा? नेगेटिव कैपेबिलिटी। इसके बाद ये भी क्वेश्चन पूछा गया है TGT PGT में नेगेटिव कैपेबिलिटी के ऊपर कि पहली बात तो ये ध्यान रखना नेगेटिव कैपेबिलिटी का वर्ड दिया किसने, तो जॉन कीट ने। लेकिन ऐसा नहीं था कि जॉन कीट ने ही इसे सबसे पहली बार प्रयोग किया है, इससे पहले शेक्सपियर भी अपने नाटकों में नेगेटिव कैपेबिलिटी का प्रयोग कर चुके थे, लेकिन उन्होंने इस शब्द का इजाद नहीं किया। इजाद करने वाले जॉन कीट ही थे। हम आगे डिस्कस करेंगे, थोड़ा सा ये पॉइंट हम समझ लेते हैं। This is the quality that a man possesses when he is capable of being in uncertainties, mysteries, doubts without any irritable reaching after fact and reason. Okay, what is the term of this quality? इस क्वालिटी के लिए कौन सा टर्म दिया जा सकता है? तो नेगेटिव कैपेबिलिटी, यानी कि यह वह गुण है जो एक आदमी के अंदर पाया जाता है जब वह बिना किसी इरिटेशन, चिड़चिड़ेपन के या अनिश्चितताओं के या रहस्यों के, बिना किसी डाउट के अपने तथ्य यानी कि फैक्ट एवं रीजन को तलाशते हुए अपने लक्ष्य तक पहुंचने में कैपेबल होता है, अपनी क्वालिटीज को दूसरे कैरेक्टर्स के माध्यम से शो करने में कैपेबल होता है, और इसी गुण को हम नेगेटिव कैपेबिलिटी कहते हैं कि वो डायरेक्टली अपने विचारों में नहीं देखेगा, डायरेक्टली अपने वर्क्स में नहीं होगा, बल्कि कैरेक्टर्स के माध्यम से इनडायरेक्टली अपने वर्क में मौजूद होता है। इस क्वालिटी को हम टर्म दिया जॉन कीट ने नेगेटिव कैपेबिलिटी। दोस्तों नेगेटिव कैपेबिलिटी को जॉन कीट के द्वारा सबसे पहले 1817 में यूज किया गया था। कब? 1817 में। इससे पहले भी इस शब्द का प्रयोग लिटरेचर में हुआ है, ऐसा नहीं है कि इससे पहले लिटरेचर में इस शब्द का प्रयोग ना हुआ हो, इससे पहले भी लिटरेचर में इस शब्द का प्रयोग किया जा चुका है जो शेक्सपियर ने किया था, लेकिन जो नाम दिया वो जॉन कीट ने ही दिया इस टर्म का। ओके, नेगेटिव कैपेबिलिटी। जब कोई राइटर, अब नेगेटिव, नेगेटिव कैपेबिलिटी है क्या, जरा एक मिनट के लिए समझ लीजिएगा। जब कोई भी राइटर या पोइट या नॉवलिस्ट अपने वर्क में खुद मौजूद ना होकर, खुद मौजूद ना होकर बल्कि अपने आइडियाज़ को, अपने थॉट्स को या अपनी इमेजिनेशन को कैरेक्टर के माध्यम से बताता है, कैरेक्टर के माध्यम से बात करता है या ऑडियंस तक पहुंचाता है, व्यूअर्स तक पहुंचाता है, तो हम कह सकते हैं कि यही चीज़ क्या है, नेगेटिव कैपेबिलिटी है। जैसे अगर हम एग्जाम्पल तौर पे आपसे बात करें, जॉन कीट का ओड टू नाइटिंगल की बात कर लेते हैं कि जॉन कीट का जो ओड टू नाइटिंगल में जॉन कीट ने अपने दुख व इमेजिनेशन को नाइटिंगल के थ्रू सामने लाया है। जबकि तुमने देखा होगा इसमें अगर हम बात करें नाइटिंगल की, तो किसी भी बर्ड या पक्षी में इमोशन इस तरह से नहीं होते जिस तरीके का इमेजिनेशन जॉन कीट ने ओड टू नाइटिंगेल में किया है। तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पर जॉन कीट अपने खुद की फीलिंग्स को, खुद के थॉट को, खुद के इमेजिनेशन को, खुद के आइडिया को एक नाइटिंगेल, एक पक्षी के माध्यम से अपने व्यूअर्स को, अपने रीडर्स को बताना चाह रहे हैं, एक्सप्रेस करना चाह रहे हैं। यही नेगेटिव कैपेबिलिटी है। ओके, जॉन कीट खुद कहते हैं। और यहाँ पर मैंने क्या बताया कि इससे पहले भी, आ, विलियम शेक्सपियर भी इसका प्रयोग कर चुके थे, बस विलियम शेक्सपियर ने इस शब्द को नहीं गढ़ा, इस टर्म को नहीं लेकर आए थे, टर्म जो है वो जॉन कीट ने ही दिया। तो जॉन कीट खुद कहते हैं कि शेक्सपियर जो वह नेगेटिव कैपेबिलिटी के एक्सपर्ट हैं। यहाँ पर भी जॉन कीट ने खुद ही इस बात को एक्सेप्ट किया था कि शेक्सपियर भी नेगेटिव कैपेबिलिटी के बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट हैं। जब हम शेक्सपियर के वर्क को पढ़ते हैं तो हम ये देखते हैं कि शेक्सपियर ने भी अपने आइडियाज़, थॉट और इमेजिनेशन को कैरेक्टर के माध्यम से नाटकों में प्रकट किया है। यही नेगेटिव कैपेबिलिटी है जिसमें हम ओथेलो है, किंग लियर है, मैकबेथ है, हैमलेट है, इन सभी में विलियम शेक्सपियर ने नेगेटिव कैपेबिलिटी का प्रयोग किया है। वहाँ पर खुद नहीं है बल्कि अपने विचारों को, अपने थॉट्स को, अपने इमेजिनेशन को Othello, King Lear, Macbeth, Hamlet के द्वारा जो है प्रकट किया है। तो अब आपको शायद मुझे समझ आ गया होगा नेगेटिव कैपेबिलिटी के बारे में। आगे नेगेटिव कैपेबिलिटी पे जब हम लोग सेपरेट कभी पढ़ रहे होंगे तो और ज़्यादा डिटेल बात करेंगे। फिलहाल यहाँ पर वीडियो बहुत लंबा हो रहा है इसलिए मैं बहुत ज़्यादा नहीं बताऊंगा। आगे हम बात करते हैं एडामियन की, तो हमने बात कर ही ली थी। ओके, तो आगे इनकी थोड़ी सी चर्चा हम इस बात की कर लेते हैं, थोड़ा सा मेजर वर्क तेज़ी से देख लेते हैं क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो रहा है। मैं अलग से इन सभी के बारे में वीडियोज़ आपको देता रहूँगा दोस्तों। तो थोड़ा सा समझ लो, 1817 में इनकी पोएम्स का कलेक्शन आया था। इसके बाद में 1818 में एडामियन अ पोएटिक रोमांस एक आया था। 1818 में ही 3 साल में देख लेना, सत्रह अठारह <coughs> सत्रह ये 4 साल में मान लो 17 18 19 20, बल्कि 3 साल में इनके ज़्यादातर वर्क पब्लिश हुए हैं, 17 18, अ, 18 19 20 में। अब देखो हिपेरियन अ फ्रैगमेंट है 1819 में, ओथो द ग्रेट जो कि हमने बताया था क्या है, एक ट्रेजेडी है। ओके, ओथो द ग्रेट एक ट्रेजेडी है जो कि 5 एक्ट में डिवाइड है दोस्तों। इसके बाद में 1819 में the fall of Hyperion, okay a dream. इसके बाद 1820 में लामिया इसाबेला और the eve of Saint Agnes. इसके बाद एंड अदर पोएम्स भी आई हैं। फिर नेक्स्ट जॉन कीट के ओड्स की बात करेंगे कि जॉन कीट के कौन-कौन से ओड हैं। 1819 में उनका ये 1819 जॉन कीट के जीवन के लिए बहुत महत्वपूर्ण था पोएटिक कैरियर के लिए, जिसमें उन्होंने एक ओड की श्रृंखला दी, ओड की पूरी सीरीज को पब्लिश करवाया। 1819 में ही सारे ओड पब्लिश हुए थे, ode to Nightingale, ode to Gratian, ode to Psyche, ode to Autumn, इन सभी कब पब्लिश हुए? 1819 में।
ये पूरी की पूरी सीरीज आई थी ओड टू मलंकली। मलंकली का मतलब होता है वेदना, दुख। ओके, इसके बाद ode to indolence, ode to melancholy indolence हो गया, ओड टू फैंसी, इसके बाद Robin Hood to a friend 1815 में ओड टू अपोलो। और फिर हम बात करेंगे फेमस पोएम्स की ऑफ John Keats. John Keats की कुछ फेमस पोएम्स थी जैसे to hope, on death, to some ladies, sleep and poetry, ये इनकी कुछ फेमस पोएम्स हैं दोस्तों। <clears throat> स्लीप एंड पोएट्री के बाद hymn to Apollo, imitation of Spenser, eve to eve, the eve of Saint Agnes और कैलिडोर अ फ्रेगमेंट, ये इनके क्या हैं, कुछ फेमस पोएम्स हैं दो। Three sonnet on women, women wine and snuff, fill for me a brimming bowl, Isabella the pot of basil, I stood tiptoe upon a little hill, और फिर specimen of an induction to a poem. इसके बाद कीट्स, जॉन कीट के कुछ पॉपुलर सोनेट देख लो। ओके, टू कॉस्क्योस्क्यू, इसके बाद to the on the sonnet, sonnet on peace, sonnet to Byron, okay, to my brothers, sonnet to Spenser, sonnet to Chatterton, to my brother George, address to Haydn, और इसके बाद on the grasshopper and cricket. एक तो देखिएगा क्रिकेट एक गेम का नाम है और दूसरा क्रिकेट एक कीड़ा होता है झींगुर। झींगुर क्या होता है? क्रिकेट मीन्स झींगुर, और ग्रासहोपर टिड्डा आप समझते ही हो। Next, happy is England, I could not be content, to a friend who sent me some roses, O solitude, if I must with thee dwell, और इसके बाद when I have fears that I may cease to be, फिर on first looking into Chapman's Homer's, ये सभी। फिर written on the day that Mister Leigh Hunt left prison. तो अब आपको पता लग गया होगा साथियों कि ये तो थी हमारी बायोग्राफी और छोटी सी जानकारी जॉन कीट के बारे में। अगला हम लोग जॉन कीट के कुछ स्पेशली जहां से TGT PGT में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन उठते हैं या बनने की संभावना रहती है, उन बात को हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। फिलहाल इस बायोग्राफी को आप दो तीन बार कम से कम इसको देखिएगा और इसके नोट्स को बनाते चलिएगा, जिससे कि आप लोगों की प्रैक्टिस हो सके। हमसे जितनी भी मदद आप लोगों की हो सकेगी हम उतना मदद करेंगे। बाकी आप किसी अन्य चैनल के द्वारा या किसी अन्य सोर्स के द्वारा भी अपनी तैयारी को बहुत बेहतर बना सकते हो साथियों। जय हिंद, जय भारत।